हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गनेश और जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि आप अपने लैप्टॉप या डेस्टॉप पर विंडोस 10 के से इंस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने लैप्टॉप या डेस्टॉप पर Windows 7 के से इंस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तो उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजे और साथी में पेल आइकोन बठन भी दपा दीजे ताकि आने वाले वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे तो दोस्तो आपको OS इंस्टॉलेशन करने के लिए सबसे पहले आपके पास एक बुटेबल पेंडराई होना ज़रूरी है और ये बुटेबल पेंडराई कैसे बनाते है इसका वीडियो में बनाया हुआ है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बिल जाएगी वहां से आप वो वीडियो देख सकते है तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आप अपना पेंडराई लगा दीजे और अपने लैप्टॉप या डेस्क्टॉप को आप रिश्टार्ट कर दीजे अगर आपका laptop को OS नहीं है तो आप उसे on कर दीजे और जैसे ही आप अपने laptop या desktop को on करेंगे या फिर restart करेंगे तो आपको एक function की दबानी होगी तो दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमारे desktop की laptop के जो motherboard होते है वो अलग-अलग companyya manufacturing करती है तो उसकी अलग-अलग functions की होती है तो अगर आपका Dell का या HP का हो तो आप F9, F12 दबा सकते है लेकिन अगर आपका Assemble PC है और आपको motherboard कौन सा है पता नहीं है तो आप वहाँ पर F9, F12 सारे buttons दबा दीजे जैसे ही आप वहाँ पर दबाएंगे तीनों बटन एक साथ तो आपका boot menu open हो जाएगा जैसे ही आपको यहाँ पर boot menu open हो जाए तो आपको यहाँ पर USB drive सेलेक्ट कर देना है देखें मैंने यहाँ पर तीन नंबर पर मेरा USB drive है जनरीक flash disk उसको मैंने सिलेक्ट कर दिया जैसे आप उसको सिलेक्ट करेंगे तो आपका OS startup यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर आपको पूछेगा क्या आपको 64 bit इंस्टॉल करना है या फिर 32 bit तो मेरा CoteDeo का CPU है तो मैं इसे 32 bit ही इंस्टॉल करूँगा अगर आपका desktop i5 या i3 का है तो आप वहाँ पर 64 bit इंस्टॉल कर दिजिए तो यहाँ पर आपकी new tab open हो जाएगी यहाँ पर आप क्लिक कर दिजिए यहाँ पर आपको कुछ भी change नहीं करना है यहाँ पर आप next कर दिजिए जैसे ही आप next करेंगे तो यहाँ पर आपको windows installation का button दिखाए देगा आपको इस पर click कर देना है जैसे ही आप windows installation पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर operating system कौन सी install करनी है यह पूछेगा आप जैसे ही यहाँ पर अपनी इसहाब से चूज कर सकते हैं विंडोज प्रोपेशनल कीजिए या फिर अल्टिमेट मैं यहाँ पर विंडोज प्रोपेशनल 32 बीट इंस्टॉल करने वाला हूँ तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया आपको टर्मेंड कंडिशन यहाँ पर एकसेप्ट कर दिजिए और यहाँ पर पूछेगा आप ग्रेड या कस्टम आप यहाँ पर कस्टम को सेलेक्ट कर दिजिए जैसे ही आप कस्टम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे ड्राइव आ जाएंगे यहाँ फस्ट ड्राइव जो है मेरे वो है c drive system drive तो मैं उसे ही format करने वाला हूँ बाकि सारे drives में मेरा backup है तो मैं स्रिफ c drive को ही format करूँगा अगर आप चाहे तो पूरे drives भी format कर सकते है या फिर partition भी अलग से कर सकते है तो आप अपने हिसाब से कर दीजे मैंने c drive को ही format किया है और मैं यहाँ पर next कर दूँग तो मेरा setup start हो जाएगा जैसे ही यह पूरा setup होने के लिए कम सी कम 15 से 20 मिनिट लग जाएंगे तो मैं इस वीडियो को थोड़ा cut कर देता हूँ ताकि आपको ज्यादा weight ना करना पड़े तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते है हमारा setup लगबग complete होने वाला है तो आपको tension लेने की ज़रूरत नहीं है उसे restart होने दीजिए तो दोस्तों ऐसे ही एक या दो बार हमारा laptop या desktop restart हो जाएगा देखिए यहाँ पर हमारा desktop जो है वो restart हो रहा है यह पूरा जो restart है जैसे ही आपका laptop या desktop restart हो जाए तो आप अपना pen drive निकाल सकते है देखिए यहाँ पर हमारा जो desktop है वो restart हो चुका है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो setup है वो complete होने वाला है तो इसको भी आपको यह 5 मिनिट का वक्त लग जाएगा complete installation होने में तो मैं इसे थोड़ा cut कर देखिए जैसे कि आप देख सकते है हमारा जो setup है वो complete हो चुका है और हमारा desktop जो है वो restart भी हो चुका है यहाँ पर आपको आपका username पूछेगा आपको यहाँ पर अपना username डाल देना है देखिए यहाँ पर मैंने अपना pgi username जो है वो set कर दिया है यहाँ पर next कर दीजिए यहाँ पर अगर आप चाहे तो आपना password set कर दीजिए अगर नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर नहीं भी कर सकते हैं आप ऐसे ही next कर दीजिए तो यहाँ पर आपको पूछेगा product की अगर आपके पास product की है तो यहाँ पर डाल दीजिए अगर नहीं है तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे कैसे activate कर सकते है एक्टिवेटर के through तो इसका वीडियो भी मैं बहुत ही जल्द बनाने वाला हूँ तो आप ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ यह में बेल आइकोन बटन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो यहाँ पर आप टाइम वगेरा से कर दीजे और नेक्स्ट कर दीजे तो आपका जो सेट अफ है वो पुरा का पुरा कंप्लीट हो चुका है तो यहाँ पर आपका जो विंडोस सेवन है वो पुरा इंस्टॉल हो चुका है और मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने डेस्टॉप के जो आइकोन है वो कैसे ला सकते हैं सबसे पहले तो आप right click कर दिजिए और personalization पे click कीजिए यहाँ पर आपको दिखेगा जो कि आपके icons है उस पर click कीजिए और जो जो आपको desktop पे icon चाहिए उस पर click कीजिए apply कीजिए और okay कर दिजिए आपके सारे जो icons कुंसे ओ आ जाएंगे तो ये वीडियो आपको कैसे लगा ये मुझे आप कमेंट करकर बता दीजे और साथी में अपने दोस्तों के साथ भी शेर कीजिए थैंक्स पॉर वाचिंग